हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। और दोस्तों चैनल को करें सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कर लें। और आज हमारा टॉपिक है ग्लोबल वार्मिंग पर निबंध। ग्लोबल वार्मिंग ये निबंध अधिक बार पूछा जाता है और यह सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को करता हूँ शुरू। ग्लोबल वार्मिंग पर किस प्रकार लिखना है निबंध। ग्लोबल वार्मिंग पहला रूपरेखा मैं बता देता हूँ निबंध की। ग्लोबल वार्मिंग या उसे कहते हैं प्रस्तावना। सबसे पहले धरती पर तापमान लगातार बढ़ रहा है। अगला पॉइंट होगा हमारा बढ़ते तापमान पर प्रकोप। अगला पॉइंट होगा ग्रीन हाउस गैसों का स्तर का बढ़ना। अगला पॉइंट हम लिखेंगे संपूर्ण विश्व के लिए खतरा। इससे अगला हमारा पॉइंट है पर्यावरण में कार्बन डाइऑक्साइड के बढ़ते स्तर। इससे अगला पॉइंट होगा कार्बन डाइऑक्साइड के बढ़ते से इंसानी जीवन का पर असर। और फिर अगला उपसंहार। ये हमारा टॉपिक है और इन पर हमें लिखना है वर्णन। यही इन पर सामान्य वर्णन हम और अधिक भी बड़ा वर्णन लिख सकते हो, जितने निम्नात्मक, लघु निम्नात्मक। तो सबसे बड़ा निबंध है मेरे पास, तो वीडियो को करता हूँ शुरू। और इस प्रकार आप वर्णन लिखेंगे, पॉइंट लिखकर, पॉइंट के नीचे पॉइंट लिखकर वर्णन लिखना है इसके बारे में। तो किस प्रकार लिखना है, चलिए वीडियो को करता हूँ शुरू। और इस प्रकार लिखना है आपको निबंध। ग्लोबल वार्मिंग यानी इसे कहते हैं प्रस्तावना भी लिख सकते हो इस जगह पर। ग्लोबल वार्मिंग पूरे विश्व में एक मुख्य वायुमंडलीय मुद्दा है। सूरज की रोशनी को लगातार ग्रहण करते हुए हमारे पृथ्वी दिनों दिन गर्म होती जा रही है, जिससे वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर बढ़ रहा है, जिसे लगातार बढ़ते प्रदूषणों से इंसान के लिए एक बड़ी समस्या हो चुकी है या हो रही है। यानी कि दोस्तों ग्लोबल वार्मिंग ये क्या है, एक वायुमंडलीय मुद्दा है, पूरे विश्व में छाया हुआ है, इस पर पूरा विश्व चर्चा कर रहा है और ये अब ट्रेंड में भी चल रहा है न्यूज़ में। सूरज की रोशनी को लगातार ग्रहण करने से हमारा पृथ्वी दिनों दिन दोस्तों हॉट होती जा रही है, गर्म होती जा रही है, जिससे वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर भी बढ़ रहा है, ग्रोथ कर रहा है। अब जो हमारे वातावरण है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर बढ़ता जा रहा है, जिसके लगातार बढ़ते दुष्परिणामों से इंसान के लिए एक बड़ी समस्या बन चुकी है। इंसानों के लिए कार्बन डाइऑक्साइड का बढ़ना मानव जीवन के लिए खतरा बन चुका है, जिसके लिए बड़े स्तर पर सामाजिक जागरूकता की जरूरत है। इस समस्या को निपटना निपटने के लिए लोगों को एक इसका अर्थ, कारण और प्रभाव का पता लगाना चाहिए, जिससे जल्द ही जल्द इससे समाधान तक पहुंचा जा सके। ग्लोबल वार्मिंग विश्व की एक ऐसी समस्या है जिससे असर समय रहते ना रोका गया तो पूरे विश्व का नाश कर सकता है। यानी कि ग्लोबल वार्मिंग पूरे विश्व के लिए खतरा हो चुका है। इसे निपटने के लिए सामाजिक जागरूकता की जरूरत है।
और जागरूकता कर कर इसकी समस्या को सुलझाना चाहिए, समस्या का निपटारा करना चाहिए। इसका क्या कारण है ग्लोबल वार्मिंग का, इसके शरीर पर क्या प्रभाव पड़ते हैं वो लोगों को बताइए। और जल्द से जल्द से जल्द हम सब मिलकर इसका समाधान नहीं किया तो आखिरकार ये पृथ्वी समाप्त हो जाएगी। इसलिए इसका क्या कारण है, क्यों फैल रहा है, इसे किस प्रकार जो है कब्जे में लिया जाए, इसे समाप्त किया जाए। तो दोस्तों इस पर अधिक से अधिक चर्चा करें। और विश्व का ये दोस्तों ग्लोबल वार्मिंग अगर नहीं रोका गया तो विश्व का नाश भी कर सकता है। धरती का तापमान लगातार बढ़ रहा है, इसका क्या कारण है देखते हैं। आज धरती पर वायुमंडल के बढ़ते विषय के रूप में ग्लोबल वार्मिंग है, जिसकी वजह से धरती की सतह पर तापमान लगातार बढ़ रहा है। ऐसा आकलन किया जाता है कि अगले या वर्षों में धरती का तापमान इतना बढ़ जाएगा कि भविष्य का जीवन के लिए इस धरती पर कई सारी मुश्किलें खड़ी हो जाएगी। धरती का तापमान बढ़ने पर जो समस्या मुख्य और जाना हुआ कारण है वो है वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा का स्तर लगातार बढ़ना। दोस्तों ये भी आकलन किया जाता है कि वर्ष में धरती पर तापमान धीरे धीरे बढ़ रहा है, जो मानव जाति के लिए खतरा भी बन रहा है। तो इसे निपटारे के लिए कुछ समस्या को समाधान करना चाहिए। और साथ ही वायुमंडल में दोस्तों सबसे बड़ी कारण है कार्बन डाइऑक्साइड, जिसकी मात्रा भी लगातार बढ़ रही है, तो ये मानव जीवन को अस्त व्यस्त कर देगी। ठीक है, बढ़ते तापमान पर प्रकोप। धरती पर इस विनाशक गैस के बढ़ते से यहाँ बढ़ने की मुख्य वजह जीवाश्म ईंधन जैसी कोयला और तेल का अत्यधिक इस्तेमाल और जंगलों की कटाई। धरती पर घटती पेड़ों की संख्या की वजह से कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर बढ़ता है। इस हानिकारक गैसों को इस्तेमाल करने से पेड़ पौधों की मुख्य स्रोत होती है तथा इंसानों द्वारा इसे कई रूपों में सांस लेने की क्रिया तथा आदि छोड़ा जाता है। तो बढ़ते तापमान की वजह से समुद्र जल स्तर बढ़ना, बाढ़, तूफान, खाद खनिजों की कमी, तमाम तरह की बीमारियाँ आदि का खतरा बढ़ जाता है। पूरे विश्व में इंसानों को इंसानों की न ध्यान देने वाली गलत गलत आदतों की वजह से हमारे धरती के सतह पर दिनों दिन गर्म होती जा रही है। धरती के वातावरण को ये सबसे चिंताजनक पहलू है, क्योंकि इससे लगातार धरती पर जीवन की संभावना कम होती जाएगी। इसके समाधान तक पहुँचने से पहले हमारे वातावरण में इसके कारण और पड़ने के प्रभाव के बारे में जरूरी सोचना चाहिए, जिससे हम आश्वासन हो सकते हैं कि हम इससे राहत पाने का सही दिशा से आगे बढ़ रहे हैं। धरती के लगातार तापमान होने का मतलब पर्यावरण को कार्बन डाइऑक्साइड गैस का बढ़ना, यानी कि दोस्तों यहाँ पर पीछे की तरफ देखते हैं पहले, यहाँ देखो धरती की विनाशकारी गैसें हैं, इनकी बढ़ने की वजह क्या है? जीवाश्म ईंधन जैसे कोयले की दहन करते हैं, तेल की दहन करते हैं, तो दोस्तों पेट्रोलियम की दहन करते हैं, तो उससे जो धुआँ निकलता है ना वो खतरनाक बनता जा रहा है, जिसके कारण ओजोन पर समाप्त हो रही है और सूर्य की सीधी किरणें पृथ्वी पर आ रही है, तो उसके कारण तापमान बढ़ रहा है, जिसमें लोग जंगलों की कटाई कर रहे हैं, पेड़ों की कटाई कर रहे हैं, यानी कि पेड़ होते तो कार्बन डाइऑक्साइड को जो सोख लेते तो उसकी संख्या कम होती है। इस रूप में जो देखा जाए जैसे बाढ़ आना, तूफान, खाद की कमी, तमाम तरह की बीमारियाँ होना, ये सब खतरा ग्लोबल वार्मिंग के कारण है। इसे समाप्त करने की जरूरत है, इस पर चर्चा करने की जरूरत है। इसकी कौन सी समस्या के कारण होता है, इसका निपटारा कैसे करें और सबसे अधिक कार्बन डाइऑक्साइड को कैसे कम करें, इन सभी पर चर्चा करना बहुत जरूरी है। जबकि जबकि कार्बन डाइऑक्साइड के बढ़ते स्तर के कई कारण हैं। पेड़ों की कटाई, कोयले का इस्तेमाल, जीवाश्म ईंधन का इस्तेमाल, परिवहन के लिए गैसोलीन का इस्तेमाल, बिजली के लिए गैर जरूरी इस्तेमाल आदि धरती पर तापमान बढ़ा रहा है। तापमान बढ़ाने, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ाने के प्रमुख कारण कौन से हैं? पेड़ों की कटाई, कोयले का इस्तेमाल, जीवाश्म ईंधन का इस्तेमाल करना और दोस्तों जो गैसोलीन का इस्तेमाल, बिजली की गैर जरूरी जो इस्तेमाल हो रहे हैं, धरती पर तापमान बढ़ने का प्रमुख कारण है। इससे ओजोन परत का क्षरण, समुद्र जल स्तर में वृद्धि, मौसम के स्वभाव में बदलाव, बाढ़, तूफान, महामारी, खाद्य पदार्थों की कमी, मौतें आदि में बढ़ोतरी होगी, जो धरती पर जीवन में संभावना को कम करेगा। यानी जीवन स्तर धरती पर समाप्त करने के प्रमुख कारण क्या क्या दिख रहे हैं? बिजली जो गैर कानूनी लोग कर रहे हैं, धुआँ कर रहे हैं, जिससे क्या होता है, ओजोन परत समाप्त हो रही है, समुद्र स्तर में वृद्धि होती है, समुद्र में जल बढ़ता जा रहा है, बर्फ गल रही है, समुद्र के स्वभाव में बदलाव होता जा रहा है, जैसे बाढ़, तूफान, महामारी और खाद्य पदार्थों की कमी आ रही है, लोगों की मौतें हो रही है बीमारियों से, ये सब ग्लोबल वार्मिंग का कारण है। ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ते खतरों के लिए किसी एक को दोष नहीं दिया जा सकता, बल्कि पूरे मानव जाति के जाति इसके लिए जिम्मेदार है, जिसका समाधान विश्व जागरूकता और हर एक के कड़ी प्रयास से ही इसकी संभव होता है। यानी कि ये मानव जाति के लिए खतरा बन रहा है, वैश्विक जागरूकता की जो समाप्ति हो रही है। ग्रीन हाउस गैसों के स्तर के बढ़ने से क्या होगा? वर्तमान में ग्लोबल वार्मिंग पूरे विश्व में समक्ष बड़ी समस्याओं के रूप में उभर रहा है। ऐसा माना जाता है कि धरती के वातावरण में गर्म होने की मुख्य कारण ग्रीन हाउस गैसों के स्तर में वृद्धि। अगर इसे नजरअंदाज किया गया तो इससे निजात पाने के लिए पूरे विश्व के देशों द्वारा तुरंत कोई कदम नहीं उठाया गया तो वो दिन दूर नहीं जब धरती अपने अंत की ओर अग्रसर हो जाएगी तथा धरती के सारे जीवन का विनाश हो जाएगा। वो दिन दोस्तों दूर नहीं, दुनिया का अंत हो जाएगा, धरती का अंत हो जाएगा, जहाँ पर कोई मानव जाति की यहाँ कोई जीव का संकेत नहीं मिलेगा। ग्लोबल वार्मिंग पर काबू नहीं पाया गया तो ये दिन दूर नहीं। संपूर्ण विश्व के लिए खतरा क्या है? दिनों दिन बढ़ते इसके खतरनाक प्रभाव से संपूर्ण विश्व में लिए खतरा उत्पन्न हो रही है, जिससे समुद्र जल की वृद्धि, बाढ़, तूफान, चक्रवात, मौसम की स्वरूपों की परिवर्तन, जो संक्रामक बीमारियां, खाद्य पदार्थों की कमी, मौतें आदि की समस्या दिखाई देगी, जिसे निजात पाने का एक ही तरीका है व्यक्ति के स्तर में जन जागरूकता। लोगों को इसका अर्थ, कारण और प्रभाव को समझना चाहिए, जिससे जड़ से मिटाया जा सके, धरती का जीवन की संभावना सदा बना रहे। इसके दोस्तों क्या है कि इसकी क्या कारण है, क्या प्रभाव है, और इसको जन जागरूकता के कदमों पर उठाना चाहिए ताकि कार्बन डाइऑक्साइड कम हो, ग्लोबल वार्मिंग पर काबू पाया जा सके। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो को देखना ना भूलें और साथ ही हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कर लें।